असलाम अलेकुम वीवर्स वेलकम टू माई पबजी वीशन चैनल तो यह वीवर्स आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को टाइटल से पता चल किया होगा के कि मैं कौन से चेलेंज के बारे में आप लोगों को इन्फरमेशन देने वाला हूँ तो सबसे पहले जाते हैं म चैलेंज जिस मिशन पर जाते है उइसके साथ मैं अगर आपको ब्ता दो यहां पर हमारे पास वो mission है finish in the top 3 two times in a weekend classic mood तो आप लोगों ने क्या कर लेना है आप लोगों ने top में आना है top 3 में आना है टिके top 3 में आना है match में और वो भी weekend में weekend in classic mood में आप लोगों को मिलेगा यहाँ पे आगर आगर आप लोग weekend वेसे map come name है तो आप लोगों को में यहाँ पे दिखा दूँ मेरे पास अभी download नहीं है यह आप लोग देख सकते हो classic उपर select है और यह यहाँ पर weekend लिका है तो यह वाला map आप लोगों ने select किया है जो आप बर्फ होता है तो आप लोगों ने वहाँ पे दो matches केलने है और वहाँ पे दो matches में आप लोगों ने top 3 में आना है तो आप लोगों का यह challenge complete हो जाएगा उसके साथ साथ अगर मैं जल्दी से जल्दी आप लोगों को सारे challenge जिसके बारे में तोड़ा सा discuss कर लूँ तो आप लोगों का तोड़ा सा confusion दूर हो जाएगा use the flippy mode in school area तो आप लोगों ने flippy mode जो है वो use कर लेना है school area में उसका वीडियो मैंने बना दिया है मेरे चैनल पर पड़ा हुआ है पिर भी अगर आप लोगों नहीं जानते तो आप लोगों ने flippy mode use कर लेना है जो के 40 RP पर आपको मिलती है तो आप लोगों ने school में जाके वहां पर use कर लें तो आपको यह challenge complete हो जाएगा kill 20 enemies in puchangki with M416 या skarel तो आप लोगों ने school या M416 उटा देना है उसको पुचंकी में जाके वहां पर 20 skill कर देना आप लोगों को यह challenge complete हो जाएगा आपको मिलेगी पिर कई और नहीं मिलेगी आप लोगों को तो आप लोगों ने weekend में जाके यह 10 player इससे kill कर लेने आप लोगों को यह challenge भी complete हो जाएगा land on the top of building in puchangki 3 times तो पुचंकी में जाके किसी भी chat के ऊपर puchangki के किसी भी building के ऊपर आप लोगों ने 3 time land करना है तो आप लोगों का यह challenge complete कर हो जाएगा finish in the top three two times in the canteen classic moore ने discuss कर दिया carry your teammate for a total of 10,000 while driving vehicle तो आप लोगों ने 10,000 meter लेके जाना है अपने friend को गाड़ी में बिटा के ठीक है तो आप लोगों का यह challenge complete हो जाएगा किसी भी map में आप कर सकते हैं R&S rating are about three time all in a group with friends in classic mood तो आप लोगों ने classic mood में किसी भी map को select करना होगा और वहाँ पे आप लोगों ने अपना rating ratio जो है वो S तक बढ़ाना है यहाँ पे जो आप लोगों को map show होता है यह game के पास वहाँ पे आप लोगों का ace होना चाहिए ठीक है three time आप लोगों ने इसा करना है और वो भी friends के साथ यानि squad में आप लोगों ने play करना है तो आप लोगों का AWM easily मिल जाता है यह 15 minute का जो मेज होता है sniper training वाला तो आप लोगों का यह challenge complete हो जाएगा और एक image में आप कर सकते हो गर आप चाहों कि वहाँ पे AWM बहुत ज्यादा मिलते है जो मैंने में बता दिया ठीक है तो आप लोगों का 1500 health यानी recover करना है bandage लगाने है या आप लोग health kit लगा सकते हो तो आप लोगों का यह challenge complete हो जाएगा open five year drops तो आप लोगोंने पांच drops open करने होंगे जो जहाज से गिरते हैं हर एक circle के खतम होने के बाद एक drop गिरता है तो आप लोगोंने wait करना है जब तक drop किरें आप लोगोंने पहुंच जाना है और सिरफ open कर लेना है उसके बाद जब five हो जाएंगे तो आप लोगों का यह challenge कप लिडियो जाएगा यूर्ज आज की वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छी लगए हो तो प्लीज एक लाइक जरूर देना चैनल आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज subscribe कर देना क्योंकि मैं इसी तरह से बहुत simple तरीके से आप लोगों को challenges समझाता रहता हूं thanks for watching मिलते हैं next video में